इस समाज के निर्माण में राजपूत और ब्राह्मण दोनों एक दूसरे के पूरक रहे हैं और हमेशा दोनों सशक्त रूप से मिलकर इस राष्ट्र के निर्माण में अपना एक अहम योगदान निभाए हैं।
वो एक अहंकार की बात निकाल के बोले कि वो अहंकार है, वो ठाकुर सबसे अहंकार निकालना चाहते हैं कि वो अहंकार को हटा दिया जाए। बाकी उनको कोई राजपूत के प्रति या कोई समाज के प्रति वैसा द्वेष वाला भाषा नहीं है।
पहले तो मैं कहना चाहूँगा, ब्राह्मण ना तो manoj jha की बपोती है और राजपूत ना तो Anand Mohan की बपोती है। ये दोनों अपने अपने समाज का जो ठेका ले रहे हैं, दोनों अलग अलग राजनीतिक पार्टी को प्रेजेंट करते हैं।
सदन में राज्यसभा सांसद manoj jha का ठाकुर को लेकर एक कविता कहना और उसके बाद पूरे बिहार भर में विवाद फैलना, उसके बाद राजपूत समाज में भी काफी आक्रोश है manoj jha को लेकर। और अब देखिए, कल हम राजपूत समाज के कुछ लोगों से बातचीत कर रहे थे और अब हम पहुंचे हैं ब्राह्मण समाज के लोगों के बीच में। अब उनके इस बयान को कैसे देखते हैं और उसके बाद जो विवाद खड़ा हुआ है उस पर ब्राह्मणों का क्या स्टैंड है, उनसे हम इन लोगों से मिलकर बातचीत करेंगे। सर, क्या नाम है आपका?
मनीष ओझा हुआ।
सर, जिस तरीके से जो विवाद फैला है, आप भी देख रहे होंगे, ब्राह्मण समाज को लेकर के भी अब बातें चलने लगी, इसको कैसे देखते हैं आप?
देखिए, आज के डेट में अगर हम लोग ये देख रहे हैं तो लोकतंत्र में आम आदमी को मूर्ख बना करके शासन करने का तरीका ही जो हो गया है, आज सबके राजनीतिक लोग जितने भी हैं उसी से सारे स्टेटमेंट दिए जा रहे हैं। आज जो हम लोगों के आने, आ, क्या नाम है, manoj jha जी के बारे में देखिए या Anand Mohan जी को देखिए, ये दोनों जो बोले हैं उनका परिप्रेक्ष्य सीधे और सीधे तौर रहा अपने अपने जातियों को छत, पोलराइज करने के लिए, वोट बैंक के रूप में तब्दील करने के लिए इस तरह का बयानबाजी कर करके समाज को दूषित कर रहे हैं, समाज में विद्वेष फैला रहे हैं, जबकि हमारा समाज पूर्व से सत्य सनातन को लेकर के चलने वाला है, सबका सम्मान करके लेकर चलने वाला है। कभी भी कोई तरह का विद्वेष हम लोगों के माध्यम से कभी नहीं किया गया है।
manoj jha ने जो बयान दिया है, क्या उनके बात से आप सहमत हैं?
manoj jha जी जो बयान दिए हैं उनके बयान से हम लोग पूर्णतः सहमत नहीं हैं। उनका जो कहने का वक्तव्य था उनका व्यक्तिगत हो सकता है या वो दलगत रूप से जो स्टेटमेंट दिए हैं तो वो दिए होंगे, लेकिन वहाँ जो बात वो बोले हैं उसमें कहना चाहिए कि वो जो उनका ठाकुर शब्द है वो ठाकुर शब्द लेनिन और मार्क्सवाद के विचारधाराओं को प्रेजेंट करने के लिए ही इस शब्द का संबोधन manoj jha जी के द्वारा किया गया है। ठाकुर किसी जाति विशेष को नहीं कहा गया है। ठाकुर शब्द एक सामंतवादी व्यवस्था को जो पूर्व से हम लोग के यहाँ चला आ रहा है, जो लेनिन का विचारधारा था, उसी के रूप में यहाँ पे प्रस्तुत किया गया है, बोला गया है। हमारे यहाँ कोई भी सरनेम राजपूत समाज का ठाकुर के लेकर के नहीं है, जबकि ठाकुर सरनेम हमारे यहाँ मैथिल ब्राह्मणों का रहा है। ठाकुर सरनेम यहाँ पे हम लोग का नाई जाति से आने वाले लोगों का रहा है। ठाकुर कभी कोई राजपूत नहीं लगाया है, ना यहाँ लगाया है ना यूपी में लगाया है। हो सके, हो सके यूपी में भी सरनेम से पहले, ना अपने नाम से पहले ठाकुर लोग लगाता था, लेकिन नाम के बाद सरनेम के रूप में ठाकुर नहीं लगाता है। लेकिन उनकी मनो से मनोदिशा शायद यो यूपी के परिप्रेक्ष्य में हो, शायद उनका संबंध उस वहाँ जो वर्तमान का जो घटित घटना चल रहा है वहाँ पे हो सके ब्राह्मणों को मुसलमानों को टारगेट कर करके किया जा रहा है, शायद उसमें हो, लेकिन हमारे बिहार के परिप्रेक्ष्य में कभी इस तरह का बात नहीं कहा गया है।
क्या इन जिस तरीके से विवाद हो रहा है manoj jha और Anand Mohan के बीच, क्या इससे लगता है कि राजपूत और ब्राह्मण के बीच विवाद उत्पन्न होगा?
बिल्कुल नहीं। इस समाज के निर्माण में राजपूत और ब्राह्मण दोनों एक दूसरे के पूरक रहे हैं और हमेशा दोनों सशक्त रूप से मिलकर इस राष्ट्र के निर्माण में अपना एक अहम योगदान निभाए हैं। सो कदापि इस तरह का बात आम जनमानस के पटल पर बिल्कुल नहीं उतरने जा रहा है और ये आम जनता भी इस तरह के जान रही है कि ये जितना चीज है वो समाज के सौहार्द को बिगाड़ने के लिए कहा जा रहा है, किया जा रहा है किसी का। और दूसरा, ये लोग इस तरह का बयान देकर के अपने जाति विशेष के क्षत्रप बनने के लिए कोशिश कर रहे हैं। आनंद
चलिए आपके पास फिर हम आएंगे और लोगों से बातचीत करते हैं। आप कैसे देखते हैं manoj jha के बयान?
manoj jha का जो स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट से ब्राह्मणों के प्रति कोई दुख की बात है कि ब्राह्मणों के प्रति वो विरोध करके या जो manoj jha बोले हैं वो manoj jha जो भी बोल रहे हैं वो ठाकुरों के प्रति मतलब उपेक्षित भाषा नहीं बोले हैं, वो एक अहंकार की बात निकाल के बोले हैं कि वो अहंकार है, वो ठाकुर सबसे अहंकार निकालना चाहते हैं कि वो अहंकार को हटा दिया जाए। बाकी उनको कोई राजपूत के प्रति या कोई समाज के प्रति वैसा द्वेष वाला भाषा नहीं है। और उनकी पार्टी का हो सकता है बयान, कोई ब्राह्मण समाज का स्टेटमेंट बयान नहीं है।
चलिए, हम, क्या नाम है सर आपका?
इंजीनियर आशुतोष कुमार झा।
सर आपको क्या लगता है, आप सहमत हैं manoj jha का जो बयान आया उस पर आप क्या कहेंगे? आप उनका बयान कितना हद तक सही था?
देखिए, manoj jha जी का बयान बहुत सही है। manoj jha पर्टिकुलर माने चूंकि वो झाजी हैं इसीलिए ये ब्राह्मण को लेकर के जो Anand Mohan उनको टारगेट कर दिए हैं और ब्राह्मणों को वो नीच दिखाने का कोशिश किए हैं कि ठाकुर के रहमो करम पर और इस तरीका का, इसकी भर्त्सना करता है पूरा समाज। और वो क्षत्रिय समाज के जो नेता हैं वो भी भर्त्सना कर रहे हैं और हम लोग तो करते ही हैं। कोई समाज इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। आज के डेट में ये 80 का और 90 का दशक नहीं है जो वो जातीय उन्माद फैलाना चाहते हैं और हम लोग इसको कतई नहीं होने देंगे। हम लोग manoj jha जी के बयान को आप पूछ रहे हैं तो हम ये करें, manoj jha जी जो बोले हैं वो सामंतवादी बात को लेके बोले हैं। ठाकुर उसमें हर जात का लोग हो सकता है, जादव भी सामंतवादी होता है। Patna में जादव नहीं सामंतवादी हैं, कुर्मी नहीं सामंतवादी हैं, मधेपुरा का जादव क्या सामंतवादी नहीं रहा है? जहाँ जो है, मान लीजिए ब्राह्मण के पास ज़्यादा जमीन है, संपत्ति है, तो वो भी सामंतवादी रहा है, ठाकुर भी रहा है। तो इसके लिए ठाकुर का परिप्रेक्ष्य अलग था। इसको ये अपने समाज का नेता बनने के चक्कर में कि दूसरा हमारे समाज का क्षत्रिय नेता आगे नहीं हो, उनको क्षत्रिय समाज का एक छत्र नेता बनना है, तो वो उसके कंपटीशन में ब्राह्मणों को घसीट रहे हैं।
चलिए फिर आपके पास आएंगे। सर कैसे देखते हैं manoj jha का जो बयान आया उसको आप कितना सही मानते हैं?
सबसे पहले तो मैं कहना चाहूँगा, ब्राह्मण न तो manoj jha की बपोती है और राजपूत न तो Anand Mohan की बपोती है। ये दोनों अपने अपने समाज का जो ठेका ले रहे हैं, दोनों अलग अलग राजनीतिक पार्टी को प्रेजेंट करते हैं। इनका मकसद है, चुनावी माहौल आ रही है, लोकसभा चुनाव आ रहा है, सवर्णों में एक विद्वेष पैदा किया जाए। manoj jha जी का जो बयान है, जहां तक जिस संदर्भ में कहा गया महिला आरक्षण के मुद्दे पे और सामंतवादी पे चोट किया गया है, अगर Anand Mohan जी से ठाकुर बना ब्राह्मण करके इसको रिप्रेजेंट करते हैं और ब्राह्मणों को गाली देते हैं, मैं उनको चेतावनी देता हूँ, ध्यान से सुनिए, मैं अगर आप ब्राह्मणों को, एक ब्राह्मण को आप विरोध कीजिए, अगर सारे ब्राह्मण को टारगेट करेंगे आप तो हम लोग चूड़ी पहन के नहीं बैठे हुए हैं, आपका ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। और अपने आप को संभालिए आप, ब्राह्मण समाज को जो कमजोर नापने की कोशिश कर रहे हैं आप, ब्राह्मण इतना कमजोर है नहीं।
क्या नाम है आपका सर?
मेरा नाम सोना झा है, मैं युवा प्रदेश अध्यक्ष हूँ ब्राह्मण।
चलिए और मैं बात करता हूँ सर, कैसे देखते हैं manoj jha का बयान आया और उसके बाद Anand Mohan का उस पर रिप्लाई आया, दोनों के बयान को कैसे देखते हैं आप?
देखिए, ये दोनों एक ही पार्टी के हैं, अपने वर्चस्व के लिए ये लोग कर रहे हैं। जैसे Anand Mohan का अस्तित्व है यहाँ राजपूतों में अब रहा नहीं, जेल से आए हैं, अब देख रहे हैं कि हम यहाँ राजपूतों का वर्चस्व अपने तरफ तीरे, ये मुद्दा कोई नहीं है ठाकुरों पर, वो हम फलना manoj jha जी बोले, इस पर जे लेके Anand Mohan जी चल रहे हैं, वो अपने देख रहे हैं कि चुनाव आ रहा है, अब हम राजपूतों ठाकुरों को एक करके यहाँ बिहार में नेता हो, लेकिन इनका सुनने वाला नहीं है। देखिए, कुछ दिन पहले आरा में गए थे, देखिए कि उनको जो बेइज्जत हुआ, इसीलिए वो क्रोध में है कि कैसे हम अपने समाज को अपने प्रति तीरे, इसीलिए ये एक मुद्दा बना रहे हैं ठाकुरों का। ये कोई मुद्दा नहीं है। अरे ब्राह्मणवाद का हर बार भाषण में लोग कहता है मनुवाद ब्राह्मणवाद, तो हम लोग कहाँ उसमें विरोध करते हैं भाई।
अच्छा, manoj jha का जो बयान था उसको आप कैसे देखते हैं?
ये ठाकुरवाद कर दिए।
manoj jha का बयान सही था या गलत था?
देखिए देखिए manoj jha का बयान भी ए, मान के चलिए अपने अहम को ठाकुरों को मिलाने के लिए एक कविता बोले हैं, कोई ठाकुर पर वार नहीं किए हैं, वो ऐसा बात नहीं है। manoj jha जी का बयान कोई ठाकुरों को बेइज्जत करना या ठेस पहुंचाना नहीं था। वो ये तो अपने प्रति गेंद को लोक लिए हैं Anand Mohan जी कि ठाकुरों का हम हितैषी हैं, फलना, ये हितैषी नहीं है, ये राजनीति भंजा रहे हैं कि हम राजपूत का नेता हैं, अब जेल से आए हैं, अपने आप को कह रहे हैं कि हम हमको भाई मानिए, लेकिन अब वो नब्बे का दशक नहीं रहा Anand Mohan जी, अब आपके साथ न ठाकुर रहेगा न कोई रहेगा, सिर्फ यहाँ जो विकास और जो काम करेगा वही बिहार में राज करेगा।
कैसे देखते हैं सर आप manoj jha का बयान कितना हद तक सही था और उसके बाद Anand Mohan का भी रिप्लाई आया, Anand Mohan ने भी काफी कुछ सुनाया।
ये फाइनली एक ही बात है, बोलने वाला कौन? राज्यसभा सांसद कौन? manoj jha। किस पार्टी का? राजद का। ब्राह्मणों पे अपशब्द और अभद्र टिप्पणी करने वाला कौन? Anand Mohan। किसके पार्टी के? राजद के। बोलने और बुलवाने वाला दोनों एक ही पार्टी का। फिर आप इसमें कहाँ से कोई आपत्ति और किसी को विपत्ति? लेकिन हाँ, शब्दों का चयन उनको अच्छा से करना चाहिए। अगर manoj jha ने ठाकुरों के प्रपेक्ष में कुछ ऐसा बोला है तो कहाँ उनके साथ कोई ब्राह्मण खड़ा है? आपको लगता है कहीं कोई ब्राह्मण खड़ा नहीं है?
आप भी ब्राह्मण हैं, आप उनके साथ हैं?
मैं बिल्कुल, मैं नहीं, मैं उनके साथ क्यों रहूं? मैं उनके साथ नहीं हूं। मैं किसी भी, देखिए, जो राजपूत अगर ब्राह्मणों का सम्मान नहीं किया और जो ब्राह्मण अगर राजपूतों का सम्मान नहीं किया, वो ब्राह्मण नहीं और वो राजपूत नहीं। आपको मैं लास्टली यही बता दूं, किस टाइम में Anand Mohan जेल गए थे, किसके राज्य में, आपको मालूम नहीं होगा। उसी के साथ उनके, उसी पार्टी के साथ उनकी पत्नी और उनके बेटे गलबहियां डालकर राजनीति किए। आज विधायक बन के, और जब उन्होंने ये एक बयान उनका कुछ, जब से ये जेल से निकले हैं ना, इनका दिमाग कुछ, इनका पेच ये हिल गया है।
किसका?
Anand Mohan का। और किसका है? आप देखिए ना क्या क्या उल्टा पुल्टा बयान दे रहे हैं। बक्सर में गए, मंच पे मारामारी हो गया वहां पे, फिर उसके बाद गए आरा में, माइक पे लगे मारने गुस्से में, जब मीडिया वाले उनसे कवर करने लगे कि क्यों आप गुस्से में निकल रहे हैं, इतना कम भीड़ क्यों है, तो आप समझिए वो वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे हैं अपने जात को ये एकत्रित करने के लिए, लेकिन उनका जात उनके पीछे नहीं खड़ा है, क्योंकि वो भी समाज एक जो राजपूत समाज है, हमारा जो क्षत्रिय समाज है, वो त्याग और बलिदान के प्रतीक हैं। वो उनको मालूम है कि कौन अपने फायदे के लिए उनका उपयोग किया।
मतलब दोनों का बयान जो है वो अपने फायदे के लिए किया जा रहा है।
बिल्कुल राजनीतिक फायदे के लिए वो बयान। देखिए जहां भी जात धर्म का आ जाइए, मतलब उपयोग किया जाए जात धर्म का ये शब्द, वो समझ लीजिए कि पूर्ण रूप से वहां राजनीति हो रही है।
चलिए, तो ब्राह्मण न तो manoj jha के साथ है न ही Anand Mohan के साथ है, बल्कि इनका कहना है कि ये दोनों अपने राजनीतिक फायदे के लिए ऐसे बयानबाजी कर रहे हैं और ये दो जातों को टारगेट किया जा रहा है। अनिकेत कुमार, Bihar Tak, Patna.